बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। आप सभी सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजमान शोभायमान हे प्राण धन हे प्रियम हृदयेश्वर, आपके नूरी कोमल चरणारविंद में कोटान कोट प्रणाम जी। श्री कृष्ण त्रिधा लीला डे टेन यानी टेंथ डे, आप सभी सुंदर साथ जी के धैर्य को प्रणाम। ये थंबनेल बनाने वाले सुंदर साथ जी हमारे नमन भाई जी के चरणों में कोटान कोट प्रणाम। कोई सेवा ऐसी नहीं होती जो समय पर ना प्राप्त हो। सारे सुंदर साथ जी जो सेवा करने वाले हैं सबके चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। आपको पता है ना सुंदर साथ जी हम किन प्रसंग पे चल रहे थे? धनी जी उथले वचन भी बोल चुके हैं, हम वृंदावन की सुंदरता भी बहुत प्यार से देख चुके हैं। आज नव वर्ष के अवसर पर कहाँ जा रहे हैं? आज का ही दिन है जिस दिन गोवर्धन पूजा से भी पिया जी ने हमें छुड़ा दिया था। अब चल रहे हैं रामते करने की ओर। तो सबसे पहले बहुत सुंदर श्री राजन स्वामी जी के चरणों में भी कोटान कोट प्रणाम करना चाहूंगी। इतने सुंदर टीका के लिए जो हृदय की तरंगों को, उन हृदय की तरंगों से निकलता है और हमारे हृदय में झंकार पैदा करता है, पिया जी से मिलने की और उत्कंठा होती है। तो कहते हैं रामत का अर्थ क्या होता है? सबसे पहले इस माया, इस शरीर भाव से ऊपर उठकर इन रामतों के बारे में सुनना है। विकार दृष्टि से इन रामतों के बारे में नहीं सुनना है। और सुंदर साथ जी, ये जो तन मिला हुआ है, ये तन यदि अपनी मर्यादाओं में रहे तो बहुत, कहते हैं एक नदी होती है ना, एक नदी जब दो किनारों की मर्यादाओं में बंधी हुई सी चलती है, तीव्र गति से चलती है, बड़ी जल्दी सागर से मिल जाती है। पर यदि वो अपने किनारे की उसको तोड़ दे, अपने किनारे की सीमाओं को तोड़ दे, अपने किनारे की मर्यादाओं को तोड़ दे, जी हाँ मैं बिल्कुल तन और जीव के बारे में ही बात कर रही हूँ। यहाँ पर तन और जीव के दो किनारे लगे हुए हैं, उनकी मर्यादाओं को यहाँ पर तोड़ना अलाउड नहीं है। हमारे श्री जी ने कभी नहीं तोड़ा, हमारे धनी श्री देवचंद्र जी ने कभी नहीं तोड़ा। पूरी श्री मुखवाणी, पूरी श्री बीतक साहब में कहीं नहीं आता कि उन्होंने तन या जीव की मर्यादाओं को कहीं तोड़ा हो सुंदर साथ जी। इसलिए इन दो किनारे जो भी हमें दिए हुए हैं, ये नदी जब प्रवाहित होगी तो अपने सागर से बड़ी जल्दी मिल जाएगी। आपने देखा होगा जो नदी अपनी मर्यादाओं को तोड़ देती है, यानी दोनों किनारों को तोड़ के बाहर निकल जाती है, वो शायद थोड़ा विस्तार तो ले लेती है, पर वो सागर से मिलने से या तो चूक जाती है या बहुत लेट हो जाती है, क्योंकि वहीं बिखर जाती है, उसकी गति भी उसको आगे लेकर नहीं जाती। वो एक सरोवर का रूप धारण कर सकती है, वो एक झील बन सकती है, पर वो सागर सागर में मिलने के लिए बहुत देरी उसको हो जाती है या कभी वो मिल नहीं पाती। तो इसलिए इस तन की मर्यादाओं का बहुत ध्यान रखना होता है, इस जीव की मर्यादाओं को भी डिसिप्लिन में ही यहाँ पर रखना होता है। तो जो कहते हैं कि ये तन से तन को छूने से पिया को पाया जा सकता है, वो बिल्कुल गलत कहते हैं सुंदर साथ जी, क्योंकि तन से इस सुख का कोई लेना देना नहीं है, ये आत्मिक सुख होते हैं। हाँ, आत्मा से आत्मा जुड़ जाए तो जरूर पाए जा सकते हैं, और वो भी आत्मा परमात्मा से, यानी कि अपने पिया जी से, उनके आवेश स्वरूप के सानिध्य में जब आती है, उनसे जब जुड़ती है, उनको प्रत्यक्ष पाती है, तो वो सुख होता है सुंदर साथ जी, जिसको अखंड सुख यहाँ पर कहा गया। तो आइए, रास की यही बेस, यही इंट्रोडक्शन है कि हमें शरीर भाव से ऊपर उठकर, शरीर की मर्यादाओं में रहते हुए, जीव की मर्यादाओं में रहते हुए, पर इन भावों से ऊपर उठकर हमें इन रास को सुनना है, श्रवण करना है। और सुंदर साथ जी जो जो इन लीलाओं को भी हृदयंगम बड़े प्रेम से करेंगे, स्वामी जी ने बहुत सुंदर लिखा है कि मूल मिलावा की राह उन सुंदर साथ जी के लिए बहुत आसान हो जाएगी। तो रास का अर्थ होता है क्रीड़ा। सच्चिदानंद पर ब्रह्म प्रेम और आनंद रस के अनंत सागर हैं। ये स्वामी जी ने बहुत प्यारा लिखा है टीका में। कहते हैं स्वलीला अद्वैत परम धाम में श्री Rajji, श्यामा जी, सखियां एक ही स्वरूप हैं। एक हाथ दूसरे हाथ को जब छूता है, ये योग माया की भूमि है सुंदर साथ जी, वहां की बात हो रही, काल माया की बात ये नहीं हो रही है। तो जब एक हाथ दूसरे हाथ को स्पर्श करता है तो उसमें कोई विकार दृष्टि नहीं आती है। इस प्रकार की ये रामते हैं, क्योंकि पिया जी के तन, श्यामा जी के अंग ही स्पर्श हो रहे हैं एक दूसरे से। इसको सागर और लहरों के लौकिक दृष्टांत से समझा जा सकता है। बाहरी रूप से देखें तो रामते ऐसे लगेगा कि इधर नृत्य कर रहे हैं, इधर बोल रहे हैं, इधर हंस रहे हैं, इधर दौड़ रहे हैं, परंतु सूक्ष्म दृष्टि से, बातुनी भाव से जब इनको देखा जाए तो युगल स्वरूप और सखियों के बीच में जो प्रेम का लेना देना, लेन देन, आदान प्रदान हो रहा है, वो इन क्रीड़ाओं के माध्यम से जो इनकी, इनका संपादन हो रहा है ना, उन पे हमने ध्यान देना है। सुंदर साथ जी, अक्षरातीत के हृदय में उमड़ता हुआ प्रेम का सागर, इसी को कहते हैं सुंदर साथ जी रास। उनके हृदय का बहता हुआ जो रस है उसी को ही रास की उपमा दी गई। और कहते इन क्रीड़ाओं के माध्यम से हम सखियों के हृदय में जब संचरित होता है ना, उसको कहते हैं रास। इसी यहाँ पर ही सुंदर साथ जी स्वामी जी ने बहुत सुंदर लिखा, ये दिल में आता था जब श्री कृष्ण त्रिधा लीला वन एंड हाफ इयर्स पहले स्टार्ट हुई थी कि ये लीला जरूर अक्षर ब्रह्म जी के लिए ही डिजाइंड है स्पेशली, क्योंकि Rajji उन्हीं की आत्मा को अधिष्ठान बनाकर बैठे भी हैं, उन्हीं की आत्मा के धाम हृदय में बैठे भी, ब्रज में भी और रास में भी। तो जरूर ये दोनों लीलाएं उनके लिए ही स्पेशली डिजाइन की गई थी। और हम ब्रह्म सृष्टियों को जागनी रास में प्रेम की प्रेरणा ब्रज और रास से ही मिलनी थी, ये कारण रहे ब्रज और रास की लीलाओं के। तो इसमें स्वामी जी ने बहुत सुंदर लिख भी दिया, इसे देखने की इच्छा अक्षर ब्रह्म ने की थी जो ब्रज और रास में सुंदर साथ जी हुआ है। और आज देखिए हम ब्रह्मांगनाओं को ही ब्रज और रास से शिक्षा लेनी पड़ रही है। महारास के रूप में धाम धनी ने केवल ब्रह्म में दिखाई ये लीलाएं, क्योंकि अक्षर ब्रह्म जी ने इनकी इच्छा की थी। अब सब सखियां इतने सुंदर आभूषण, इतने सुंदर वस्त्र और उथले वचनों को तो भूल कर अब पिया ने नित्य वृंदावन भी दिखा दिया। जमुना जी कितनी सुंदर है, कुंज निकुंज वन कितने सुंदर, जमुना जी के जल पर लटकते हुए फल पत्ते फूल कितने प्यारे दिखाई दे रहे हैं। और हम सब जब वहां पर चहल कदमी करती हैं पिया जी के साथ चलते हुए, पूरी योग माया जब झंकृत होती है तो कितनी सुंदर लगती है। रात्रि रात्रि ना लग के ऐसे लगता है हर एक ने चांद को, चंद्रमा को अपने पहलू में समेट लिया हो। हर एक वस्त्र के दर्पण में से एक एक चंद्रमा सुशोभित होता हुआ उस रात को भी दिवस जैसा बनाता हुआ, इतना प्रकाश जगमगाता हुआ, बड़ी उल्लास से भरी हुई सखियां आपस में बातें कर रही हैं। कहती हैं आज तो पिया ने बड़े सुंदर वस्त्र धारण किए हुए हैं, हमें याद नहीं है परम धाम का सुंदर साथ जी, परम धाम में कैसे वस्त्र पिया धारण करते हैं, पर ब्रज का हमें पता है कि ब्रज में कभी ऐसे वस्त्र धारण नहीं किए पिया ने, कभी चोटी भी नहीं बनाई उन्होंने। आज तो बड़े ही सुंदर और आकर्षक और आकर्षक दिखाई दे रहे हैं। अब तो प्रेममयी लीला करने की बहुत चाहना है और ऐसा लगता है जैसे आगे बढ़ बढ़ के वृंदावन हमें दिखा रहे हैं ना प्रियतम, ऐसे लगता है एक एक इच्छा को आज पिया हमारी पूरी करेंगे। और कहते हैं हमारे रोम रोम में, मुझे इतना अच्छा लगा, ये आज होना चाहिए सुंदर साथ जी, ये रोम रोम में प्राणेश्वर के लिए प्रेम का जोश समाया हुआ है हर सखी के रोम रोम में। आज भी हमारा एक एक रोम पिया पुकारेगा। कैसे पुकारेगा? उसमें सुंदर साथ जी उसमें डाला जाएगा तो बाहर निकलेगा ना। हर रोम में पिया को डालेंगे तभी तो पुकारेगा। कैसे हर रोम में पिया को समाएंगे? ब्रह्मवाणी समाएगी, सतगुरु जी की प्रेरणा और आशीर्वाद समाएंगे, पिया जी की मेहर समाएगी, महामती जी की कृपा, उनका प्रेम समाएगा रोम रोम में धनी जी को। तो एक एक रोम पुकारेगा, प्रेमाणु सुंदर साथ जी निकलेंगे एक एक रोम में से, प्रेमाश्रु निकलेंगे एक एक नेत्र में से निकलेंगे सुंदर साथ जी। तब ऐसी स्थिति आज भी बन पाएगी। ऐसा जोश, प्रेम का जोश हम सबके अंदर आज भी सिखाती हुई मैं ही जो गोपी बनी थी, मेरा ही रूप मुझे सिखाता हुआ कि आज मुझे करना क्या है। कहते हैं वृंदावन को तो अच्छी तरह से देख लिया पिया, अब तो एक ही इच्छा है कि आपने यो, ये जो इतना सुंदर तैयार किया है ना वृंदावन, उसमें हम आपके साथ नई नई क्रीड़ाएं करें और प्रेम में विभोर होकर आनंद में डूब जाएं। हमने ऐसी क्रीड़ाएं ब्रज में भी की होंगी, उनके साथ बहुत सारी लीलाएं हम किया करते थे, पर अब क्या फर्क है सुंदर साथ जी? What is the difference Braj में और अब जो रास में कर रहे हैं? तब हमें प्रियतम की पहचान नहीं थी, बिना पहचान के आनंद भी अधूरा रहता है, बिना पहचान के रास भी अधूरी रहती है। तो अब सुंदर साथ जी जब प्रियतम की पूर्ण रूप से पहचान हो गई कि एक आप ही हो और आपके बिना और कोई नहीं, अब रास का जो आनंद आएगा उस आनंद का कोई पारावार नहीं होगा। केवल घर की पहचान नहीं है, आधी नींद आधी जागृति में भी आज पूर्ण जागृति हो सकती है, पर पूर्ण नींद है। हम आधी नींद आधी जागृति जितना आनंद भी अभी ले नहीं पा रहे हैं सुंदर साथ जी, पर जैसे ही पहचान की ओर अग्रसर होते जाएंगे, इससे क्या पता लगता है, अभी अभी ये बात हृदय में आई सुंदर साथ जी इसका मतलब पहले पूर्ण नींद होती है, फिर आधी नींद आधी जागृति में पिया की पूर्ण पहचान पहले होती है। पहले 25 पक्ष में नहीं जाते हैं हम, क्योंकि आधी नींद स्टेप बाय स्टेप धनी लेकर जा रहे हैं। पहले पूरी नींद, फिर आधी नींद आधी जागृति, और इस ब्रह्मांड में हम आए तो पूर्ण नींद में थे सुंदर साथ जी, फिर से शुरू किया फ्रॉम द वेरी स्क्रैच। क्यों? क्योंकि वो तो अक्षर ब्रह्म जी के लिए स्पेशली डिजाइन थी ना। ये लीलाएं हम, ये लीला जागनी रास की लीला जिसमें वाणी भी ले आए, अक्षर ब्रह्म जी के नहीं के लिए नहीं लेके आए, वाणी हमारे लिए लेके आए। मारिफत के भेद हमारे हृदय में उतारने थे। हमने कहाँ से स्टार्ट किया सुंदर साथ जी? जैसे ब्रज में थे पूर्ण नींद में, पर प्रेम कितना किया, टूट के प्रेम किया अक्षरातीत से। अभी भी पूर्ण नींद में शुरू हुए हम सुंदर साथ। जागनी रास के ब्रह्मांड में भी पूरी निद्रा में थे हम सभी सुंदर साथ अपनी स्थिति को अच्छे से जानते हैं। फिर धीरे धीरे वाणी मंथन या फिर अपने माता पिता से सुंदर साथ से सुन सुन के धीरे धीरे प्रियतम की पहचान की ओर अग्रसर होते जा रहे हैं। तो जब पिया की पूर्ण रूप से पहचान हो जाएगी तब तो हम रास तक पहुंच पाएंगे सुंदर साथ जी। ये जीवन भी पूरा ब्रज रास और जागनी है। पहले हम पूर्ण नींद में होते हैं, फिर आधी नींद आधी जागृति की अवस्था में आते हैं, फिर जब पूर्ण जागृति की अवस्था में आते हैं तब वो आनंद अंदर ऐसा होता है कि वो टिकने नहीं देता आपको। इस, इस काल माया में दिल नहीं लगता सुंदर साथ जी। और पूर्ण पिया जी की पूर्ण पहचान हो जाना आधी नींद आधी जागृति की अवस्था होती है, ये सोच लीजिए। पूर्ण रूप से पहचान हो जाना वो रास की अवस्था थी। आज क्या हमारी वो अवस्था आ गई है? उसके बाद घर की प-, बात की जाती है। घर की तो बात ही नहीं हो रही रास में अभी, घर की बात, निज घर की बात, पहले पिया को तो पहचान ले, फिर ही तो घर देखेंगे सुंदर साथ जी। फिर हम पूर्ण जागृति की ओर कदम बढ़ाएंगे। पर अभी तो ये मंजिल भी पूरी नहीं हुई। यदि धनी जी की पूर्ण पहचान हो गई होती तो हम जरूर ईमान और समर्पण की राह पर चल दिए होते। पूर्ण पहचान होने के बाद सेवा जो की जाती है ना, पहचान के बाद जो सेवा होती है, जब पता हो कि ये मेरे प्रियतम है, तब उनकी जो सेवा होती है। आपको शायद किसी किसी सुंदर साथ को ये अनुभव भी हो कोई एक कन्या और कोई आ, कोई भी लड़का और लड़की, अभी उनकी फिक्स नहीं हुई है, पता भी नहीं, छोटे हैं अभी, किशोर अवस्था में है, तो जब आपके घर आते होंगे, शायद आपको कोई एक्सपीरियंस ऐसे हुए हो, तब आप उनको कैसे परोसते हैं। और जब उनसे मंगनी हो जाती है, छोटे में तो पता नहीं होता, पर अब मंगनी होगी, अब उनको कैसे परोसते हैं जब सगाई हो जाती है या शादी हो जाती है, तब पहचान कर कि अब ये मेरा पिया, ये यहाँ की एग्जाम्पल है अभी तो, तो पिया को पहचान कर जो सेवा होती है ना, वो बिना पहचान के तो ऐसे होता है कि हाँ कर लेते हैं, कोई बात नहीं, सेवा करना अच्छा होता है, पर फिर सेवा जीवन बन जाती है, उसके बिना रहा नहीं जाता, क्योंकि वो एकमात्र साधन होता है जो आपको 24/7 उनकी तरफ लगाए रखता है। सेवा आपको पुश करती है वाणी मंथन के लिए, सेवा आपको पुश करती है चितवन करने के लिए भी, क्योंकि उनके बिना रहना अब मुश्किल सा होता जाता है। तो सुंदर साथ जी, अब हमें भी पूर्ण निद्रा से कम से कम आधी नींद की ओर तो बढ़े, पिया की पूर्ण पहचान करके ईमान और समर्पण की राह पकड़े। विरहा से कोई रोक नहीं सकता, पिया ने तो सारे द्वार हमारे लिए खोले हुए हैं, हमने ही पर्दा किया हुआ है। पर्दा तू ही करत है, पिया ने कोई पर्दा नहीं रखा हुआ। अब कहते हैं आओ रास की नई नई क्रीड़ाएं करें। कौन कहती हैं? हमने कहा है सुंदर साथ जी, हम सबने पिया जी से कहा आज तो हम खेलेंगे। सखियां आपस में बातें कर रही हैं, बड़ा आपस में सलाह मशविरा करती हैं। आपने कभी भी एक भी चौपाई में सुंदर साथ जी आज तक कभी आया हो, ब्रज में सखियों का झगड़ा हुआ आपस की किसी बात को लेके, ब्रज में सखियों के झगड़े का कोई प्रसंग आया आज तक? किसी में मैं हो, हर एक कोई भागी चली जाती है, भागते हुए दूसरे को भी इशारा कर जाती है, बांसुरी तो सुन ली है, जल्दी आप यहाँ आने वाले हैं, वहां Krishna जी से मिलने नहीं जाना क्या? ये प्रेम है एक दूसरे के प्रति। घर के कामों से दबी पड़ी हैं सुंदर साथ जी, इतने बड़े बड़े परिवार हैं, पर स्ट्रेस या टेंशन नाम की कोई चीज नहीं है, क्योंकि शाम को जब मिलन की इतनी उत्कंठा होती है अंदर, तो किसी अवसाद की जगह ही नहीं रह जाती, किसी दुख की जगह नहीं रह जाती उनके हृदय में। केवल उमंग होती है उस मिलन के समय की जब हम सब मिलकर जाएंगी, एक दूसरे से कोई ईर्ष्या नहीं, कोई द्वेष नहीं, कोई क्रोध नहीं। सुंदर साथ जी, तो ऐसी रहनी हमें सीखनी है। मैंने ही तो की थी, हमने ही तो की थी सुंदर साथ जी, तब भी आज भी प्रेम कर सकते हैं। और जब हम सब आपस में इतना प्रेम करती थी तो पिया आवेश स्वरूप में Krishna जी के रूप में हमसे कितना प्रेम करते थे, ये सीखने वाली बात है ब्रज में से। जितना एक दूसरे से लड़ेंगे, जितना विरोध करेंगे, जितना विवाद करेंगे, उतना ही पिया से दूरी हमारी होती चली जाएगी। रास में कोई झगड़े का प्रकरण आता है, एक आता है, और वो भी किस लिए कि पिया आप मेरे साथ खेलो, आपने इंद्रावती जी के साथ, इंद्रावती सखी मेरे साथ भी खेलने दो। ये केसरबाई कहती, आपस में कोई बात है जो झगड़े का प्रसंग हो, आपस में कोई बात किसी की नहीं होती। तो ब्रज और रास से ये सीखना है सुंदर साथ जी, हमने बहुत सुंदर क्रीड़ाएं कहते हैं प्रियतम ने कितना सुंदर नया नया वस्त्र पहना है, मुकुट भी धारण किया है, ऐसा लगता है उनके मन में भी हमारे साथ रास खेलने की बहुत इच्छा है, तभी तो पति सज कर आता है, तभी तो प्रियतम ने इतनी अनुपम छवि धारण की है। और बांसुरी की आवाज से स्पेशली मेरा नाम लेके, हर सखी बोल रही है मेरा नाम ले लेके मुझे बुलाया है, उनके हृदय में कितनी इच्छाएं हैं। सुंदर आभूषण पहन रहे हैं, मीठी बांसुरी भी बजा रहे हैं, और बार बार हम सब सखियों के बीच में आ आ के खड़े होते जा रहे हैं। हम सब समझ रहे हैं कि उनके अंदर रास खेलने की, हमारे साथ रास करने की कितनी इच्छा है। प्राण प्रियतम ने कहते नटवर भेष आज धारण कर लिया है। हमने तो ब्रज में बड़ी लीलाएं की इनके साथ ग्यारह वर्ष तक, पर आज तो लगता है लीला कोई विशेष ही होने वाली है। धाम धनी ने इस लीला को करने के लिए हमारे हृदय में अपार उमंग पैदा कर दी है। प्रेम भरे नेत्रों से बारंबार प्रियतम हमारी ओर देख रहे हैं। उसी से ही सुंदर साथ जी कितना प्रेम, जितना शायद योग माया हमने आज तक ना देखा हो। केवल एक दूसरे की ओर नेत्रों से देखने पर भी वो प्रेम प्रवाहित होता जा रहा है। हर जगह फैलाव उस प्रेम का होता जा रहा है। वहां का पत्ता पत्ता इतना खुश हो रहा है कि आज हम पर ये कौन सी मेहर हो गई है। कहती हैं हम सखियां कहती हैं सुंदर साथ जी, उनके सुंदर मुख और उस पर सुंदर मुस्कुराहट पे मैं वारी वारी जाती हूँ, मैं न्योछावर हो जाती हूँ। अब इंद्रावती जी आती हैं, लीड लेती हैं इंद्रावती जी, हम सखियों के पास आकर कहती हैं चलो उनके पास चलें और आनंदमयी लीलाएं करें। और ये क्या, इंद्रावती जी तो अभी ये कह ही रही थी, अभी हम लोगों के बीच में बहुत सुंदर सुंदर साजी एवी वात सांभलता वाले जी हमारे, कहते हैं अभी हम लोगों के बीच में ये बातें चल ही रही थी कि Rajji ने सुन ली, हमारे पास आए और इंद्रावती जी की बांह पकड़ के कहते हैं जो भी आपके मन में बात हो मुझे बताओ, सबसे पहले कौन सी रामत खेलनी है, और तुम्हारे मन में जो भी इच्छा हो वो सारी इच्छाएं मैं पूरी करूंगा। पिया स्वयं आते हैं, सुंदर साथ जी, इस घटनाक्रम से हमें क्या पता लगा? बहुत सुंदर सिखापन देती है एक एक चौपाई। जब हम सुंदर साथ मिलकर, सखियाँ ही तो खड़ी थी हम सभी सखियाँ, जब पिया जी का जिक्र करती हैं, हम आपस में भी पिया जी का जिक्र करती हैं कि धनी के साथ आनंद लेने की बड़ी चाहना है, तो पिया स्वयं आते हैं सुंदर साथ जी। बस प्रेम ही प्रेम, वचन में, वाणी में, कर्म में, दिल में, हर जगह प्रेम होना चाहिए। शर्त ये है सुंदर साथ जी, यदि एक भी सुंदर साथ के हृदय को हमने दुखी किया है और उनका जिक्र कर रहे हैं तो कोई फायदा नहीं होगा उनका जिक्र करने का, क्योंकि उनके हृदय का अंग दुख रहा है सुंदर साथ जी। तो जब हम सुंदर साथ प्रेम से मिल बैठकर उनका जिक्र करते हैं, तो इसके पहले की हम बातें कर रहे हैं, पिया स्वयं आ जाते हैं कि आज मैं तुमसे, तुम्हें बहुत आनंद दूंगा, तुमसे सारी लीलाएं मैं करूंगा, और एक नहीं सबके साथ। कहते कोई संशय ना रखना अपने हृदय में, अपनी इच्छाएं बताओ, मैं सब इच्छाएं पूरी करूंगा। और वो भी कैसे, खुले दिल से रास की रामतें करेंगे, प्रेम की हर चाहत को पूरी करूंगा, जिससे तुम्हारे जीव को इतना आनंद मिले। और सखियों, जैसा तुम कहोगी ना, मैं वैसा वैसा करता जाऊंगा। इतने प्यारे प्रियतम है वो। कहते हैं ना कि जब हम एकाकार हो जाते हैं तब पिया का नहीं, तब हमारा हुक्म चलता है। सुंदर साथ जी, पूरा समर्पण करके तो देखिए, पिया हमसे पूछते हैं, जैसे परम धाम में पूछते हैं कि कहाँ चलना है बताओ, वहीं लेकर चलूंगा। तो यहाँ भी पूछते हैं सुंदर साथ जी, पूर्ण समर्पण करके देखिए, एक एक बात माया की नहीं, माया की आती नहीं उस टाइम, पूर्ण समर्पण के बाद माया की बातें खत्म हो जाती हैं। तब हम यही कहते हैं पिया आज ये सुख लेना है, आपको ज्यादा पता है। इसमें भी बताती हैं, कहते कौन सी रामते खेलूं तुम्हारे साथ, तो कहती हैं सखियां इतनी रामते हैं पिया जी, इतनी रामते हैं, मुख्य मुख्य जो आपको पसंद हो ना वो करिए। हमें कैसे पता, मैं सोच रही थी हमें कैसे पता बहुत सारी रामतें होती हैं, हमने पहले करी हुई हैं क्या उनके साथ? तो सुंदर साथ जी, ब्रज की भी याद बाकी है हमारे पास, और वृंदावन योग माया की भूमि भी ऐसी है, आधी नींद आधी जागृति की अवस्था में इतना पता है हमें वहां पे भी कि बहुत सारी रामतें होती हैं, पर पिया मुख्य मुख्य जो आपको अच्छी लगती हो ना वो हम करेंगे आज। बहुत सुंदर। और इसी, इसी प्रसंग में ग्यारह नंबर का प्रकरण है सुंदर साथ जी, उसमें लिखा हुआ है कि अक्षरातीत जिस तन में विराजमान हो उस तन को कार्यशील होने के लिए जीव की आवश्यकता नहीं होती।
ना ही किसी भी स्थिति में उनकी मृत्यु की संभावना है, क्योंकि अपने ही सतंग अक्षर ब्रह्म के स्वाप्निक स्वरूप आदि नारायण के द्वारा सारी सृष्टि को जीवन शक्ति वही दे रहे हैं। किंतु प्रेम की अभिव्यक्ति इन्हीं शब्दों में की जाती है कि मैं अपने प्रेमास्पद के बिना रह नहीं सकता। तो यहाँ पर सुंदर साथ जी, धनी जी ने जो तन धारण किया, नूरी तन, उसमें कोई जीव नहीं है, जबकि सखियों ने जो नूरी तन धारण किए उनमें ब्रह्म सृष्टियों का ब्रज का जीव साथ में गया है। इसके बहुत सारे कारण हम सभी सुंदर साथ एक विशेष सत्र में कर चुके हैं, आप सुनना चाहें तो वो सत्र जरूर सुन लीजिएगा। अब कहती हैं इंद्रावती जी, रास की रामतें बड़ी सुंदर हैं, संख्या में भी बहुत हैं, अनंत हैं, पर आप सभी आनंदमयी रामतों को ध्यान में रख के मुख्य मुख्य क्रीड़ाओं का हमें आनंद दे दीजिएगा। हम सभी हृदय में प्रेम भरकर रेडी हैं, बहुत तैयार हैं, हृदय उल्लास से भरा हुआ, अति उमंग छाई हुई है। पिया जी आज तो आपके साथ खूब खूब आनंद लेना है। नित्य वृंदावन में आपने बुलाया, नए नए ढंगों से रास की अद्भुत लीलाएं पिया कर रहे हैं। कहते हैं रात्रि कैसी है, चंद्रमा की चांदनी, शीतल चांदनी छिटक रही है। सभी सखियां, हम सभी सखियां प्रियतम के साथ मिलकर खेल रही हैं। हर तरफ आभूषणों की झलकार और अति मधुर ध्वनि, संगीतमयी ध्वनि निकल रही है आभूषणों में से भी। वृंदावन की भूमिका भी बहुत सुंदर, सखियों के अंग अंग सुंदरता से भरपूर, आनंद की क्रीड़ा में डूबी हुई हम सखियां कितनी प्यारी दिखाई देती हैं। आज तो आनंद विनोद के साथ सभी सखियां रास की रामतें कर रही हैं। प्रियतम बीच बीच में बांसुरी की, अपनी कमर से बांसुरी निकालते हैं, बीच बीच में बांसुरी भी बजाने लग जाते हैं और क्षण क्षण में उस ध्वनि को सुनकर हर पल आनंद की रसधारा बढ़ती ही जा रही है। इस प्रकार सबकी इच्छाओं को पूर्ण करते हुए हमारे प्राण धन अति सुंदर, अति प्यारे दिखाई दे रहे हैं। कहते हैं सखियों ने विचार किया कि रास का बहुत अधिक अधिक आनंद लेना है, वास्तविक आनंद लेना है। प्रियतम की ओर देखिए सुंदर साथ जी, कभी बांसुरी बजाते हैं, जब बांसुरी को होठों से हटाते हैं तो अमृत से भी मीठी वाणी बोल रहे हैं सुंदर साथ जी। और सब सखियां अत्यधिक आनंद लेती हैं उस वाणी का भी और रास की सभी क्रीड़ाओं का आनंद। और इस आनंद को सुंदर साथ जी जीव भाव से और शरीर भाव से ऊपर उठकर देखना है। इंद्रावती जी तरह तरह की भाव भंगिमाएं करके रास खेल रही हैं और प्राणेश्वर के मन को लुभा रही हैं। यही लुभाना सुंदर साथ जी इंद्रावती जी ने जो आगे बढ़ के प्रियतम को लुभाया, प्रियतम के साथ ये जो लीलाएं की सुंदर साथ जी, Prannath अक्षरातीत बनना है, उसकी भूमिका तैयार हो रही है। रास में ही भूमिका तैयार हुई जागनी रास की। सुंदर साथ जी कहा भी जाता है जो जो सखियों ने अभी आगे जाके आएगा, किन्होंने पुरुष तन धारण किया, आज जागनी रास में किन्होंने स्त्री धन धा, धा, धारण किया, कौन Prannath जी बने, हम सब जानते हैं। जब अंतर ध्यान की लीला होगी तब ये भी आता है। बहुत ही सुंदर। अब जैसे जैसे खेल में डूबती जा रही है उत्साह और बढ़ता जा रहा है, क्योंकि योग माया की भूमि पे थकान नाम की कोई चीज नहीं होती। बीतती हुई रात्रि के पश्चात जैसे लालिमा के साथ उगता हुआ सूरज सुंदर होता है ना, वैसे नित्य वृंदावन की छवि भी अनुपम और सखियों की प्रियतम अक्षरातीत के साथ भी वैसी शोभा दिखाई दे रही है। आभूषण अति सुंदर, श्रृंगार इतने सुंदर, कहते आभूषण इतने सुंदर लग रहे हैं जैसे मूल से ही, बहुत प्यारा है ये, बहुत सुंदर लिखा है, जैसे मूल से इन आभूषणों का संबंध उस नूरी तन के साथ रहा हो। इतनी प्यारी उनकी आपस में केमिस्ट्री दिखाई दे रही है आभूषणों की नूरी तन के साथ। देखिए उनका कितना प्रेम है आपस में, क्या सुंदर श्रृंगार सजा होगा। कहते हैं बिना Taartam ज्ञान के इस ज्ञान रूपी धन के विषय में कोई जान नहीं सकता। प्राणेश्वर अक्षरातीत बहुत उल्लास में है। ऐसी लीला में सुंदर साथ जी मिडवे अगर नहीं हम पाएंगे, अभी आ, हम कहते हैं हम आधी नींद में जाएंगे ही नहीं, हम तो डायरेक्ट उठ जाएंगे, ऐसा नहीं होगा सुंदर साथ जी। ब्रज रास को छोड़ के जागनी रास में आ ही नहीं सकते। पहले पूरी नींद में गए हैं हम, होके आए हैं, फिर आधी नींद में आना पड़ेगा, फिर हम पूर्ण जागृति की ओर अग्रसर होंगे। छोड़ के हम डायरेक्ट, ये तो दिवा स्वप्न है सुंदर साथ जी।
कि हम जा, हम जानते ही नहीं है लक्ष्य कहाँ पे है, पहले पता ही नहीं पूर्ण प्रियतम है कौन, तो फिर हम उन तक पहुँचेंगे कैसे। सुंदर साथ जी कहते हैं सखियों की भाव विह्वलता को देख के मन ही मन बड़े प्रसन्न हो रहे हैं प्रियतम। रास की क्रीड़ाओं में आप देख रहे हैं ना सुंदर साथ जी, कभी सखियाँ पीछे होती हैं, कभी आगे होती हैं, ऐसे लगता है जैसे प्रेम का कोई युद्ध चल रहा हो, सभी रास खेल रहे हैं, बहुत सुंदर गुंजायमान वो धरती हो रही है, अनंत प्रेम अनंत आनंद का उत्सव मनाया जा रहा हो, समारोह हो रहा है, इस प्रकार लगता है सुंदर साथ जी। Rajji और सखियाँ मन के अनुसार तरह तरह की क्रीड़ाएँ कर रही हैं। रास की क्रीड़ा में बहुत सुंदर, आई लव्ड इट सुंदर साथ जी। सुंदरी वल्लभ बनने, हम सुंदरियाँ और हमारे वल्लभ दोनों, सुंदरी वल्लभ बनने करे इच्छा मन गमे, जो उनका मन कह रहा है वैसे कर रहे हैं, जो इच्छा दिल में आ रही है वैसे राजी पूरी कर रहे हैं। रीस तो कोई ना खमे, नीच तो भाखे ना नमे, बोले बल तन। कहते हैं ना तो कोई क्रि-, किसी पे क्रोध कर रहा है, ना किसी के लिए रूखी भाषा बोल रहा है, भाखा भी ऐसी नहीं बोल रहा, ना तो कोई क्रोध सहन करने का प्रसंग आता है रास में, ना रूखी भाषा बोलने के कारण किसी को झुकना पड़ता है, बल्कि प्रेम से भरपूर सभी अपनी नूरमयी तन की शक्ति के अनुसार बहुत सुंदर मीठी वाणी बोलते हैं। तो जिसमें जितनी शक्ति होती है ना, अगर हम रूखा बोलते हैं, अगर हम गुस्से से बोलते हैं, तो इसका मतलब हमारे अंदर उतनी शक्ति नहीं है। हर कोई अपने नूरी तन की शक्ति के अनुसार अति मीठी वाणी बोल रहे हैं। अब इस तन की भी शक्ति है सुंदर साथ जी, यहाँ पे इस जीव की भी शक्ति है, हर कोई उसके अनुसार बोल रहा है। यदि मीठा बोल पाते हैं तो इसका मतलब, और खाली बोलना नहीं ऊपर से कि अंदर कड़वाहट और ऊपर मिठास, no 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 no, not allowed. तो अंदर भी मिठास, ऊपर भी मिठास, हर जगह मिठास ही मिठास। क्या दर्शाता है झुकना? क्या दर्शाता है कि आपके अंदर Rajji ने बहुत बल दिया हुआ है। इसीलिए तो कहते हैं सुंदर साथ जी, कोई भी कोई देत कसाला तुमको, तुम भला चाहियो तिन, कहना बहुत आसान, पर वही चाह सकता है, कसाला देने वाले का भी भला वही चाह सकता है जिसके अंदर इतना बल होता है। कभी-कभी लगता है चिल्लाने वाला बहुत बलशाली है, वो बहुत कमजोर है अंदर से।
जो सहन कर रहा है ना और कुछ नहीं बोल रहा, मुस्कुरा रहा है, फिर भी मीठा बोल रहा है, वो भीतर से बलशाली है सुंदर साथ जी। ये जाहिरी बलशाली दिख रहा है, पर वो बातुनी बलशाली है जो अंदर से मिठास, अंदर से विनम्रता को धारण किए हुए है। अक्षरातीत के साथ लीला करती हुई, रास क्रीड़ाएं करती हुई हम सखियां बड़ी चतुराई भरी चाल चलती हैं। उनके सब सखियों के मुख सुंदर साथ जी, हम सबके मुख इतने सुंदर लग रहे हैं, बड़ी मनोरम कहते हैं उनकी कृश कटी पतली कमर बड़ी सुंदर लग रही है रास करते हुए, और लहंगे का घेरा कमर में पतला और नीचे चौड़ा है, इस प्रकार जैसे एक घंटा होता है ना, घंटी बजती है, उस प्रकार से लहंगे दिखाई दे रहे हैं हम सभी सुंदर साथ जी के। सब सुंदर साथ के अंदर बांसुरी की मीठी घंटी बज भी रही है। सुंदर साथ जी, चतुराई भरी सखियां, हम सखियां, हमारे बारे में लिखा है सुंदर साथ जी, रास की रामतें खेलने में बड़ी निपुण है, प्रियतम के सानिध्य में आते ही निपुणता आ ही जाती है। कोई भी कुछ भी ना आता हो, सेवा करनी ना आती हो, कुछ भी हमारे अंदर ना हो, पर उनके वाणी की वांगमय कलेवर की सानिध्यता में आते ही पिया गुण भरने शुरू कर देते हैं। तो सोचिए जब साक्षात प्रियतम सामने खड़े हों तो निपुणता तो अपने आप ही आ जाती होगी। प्रियतम में प्राणेश्वर के लिए अपार प्रेम भरा, बस बार बार रास में यही आता है, हमसे यही एक्सपेक्टेड है सुंदर साथ जी कि प्रेम की ध्वजा पूरी तरह से अपने अंदर प्रेम भरकर आए, आसपास भी प्रेम ही प्रेम फैलाएं, तो जागनी रास करने से भी हमें कोई नहीं रोक सकता, कहीं भी पीछे नहीं रहेंगे सुंदर साथ जी। रास लीला में निपुण सखियां भी, हम सखियां भी अति मनोहर उच्च स्वरों में गा भी रही हैं, आभूषण बाजंत्र जैसी ध्वनि भी निकाल रहे हैं। सोचिए सुंदर साथ जी, टेक अ पॉज, सोचिए हम सारी बारह हजार सखियां प्लस श्यामा जी ऊंचे उच्च स्वरों में गा रही हूं, कैसा लग रहा होगा वृंदावन में, या कैसे निहार रहे होंगे हम सब सखियों को, क्या गा रही होंगी हम सुंदर साथ जी। पिया के गुण गा रही होंगी, प्रेम के गुण गा रही होंगी, जो आनंद आ रहा है उसको गा रही होंगी सुंदर साथ जी। पिया के मुखार बिंद पे इतनी हंसी, इतनी खुशी है कि शुक्र है।
कितना प्रसन्न होंगे धनी जब हम सब बारह हजार मिलके तरहटी में भी इसी प्रकार पिया जी के गुण गाएँगे, खूब आनंद लेंगे, खूब प्रेम उनसे लेंगे, उनके अंग अंग की शोभा मनमोहक, हृदय में प्रेम लिए हुए सखियाँ दौड़ दौड़ के आती हैं, बढ़ चढ़ के क्रियाएँ करती हैं और रास लीला में दृढ़ता पूर्वक खड़ी रहती हैं, कोई पीछे नहीं रहती, पूरा दिल वहाँ पे दे रखा है सुंदर साथ जी। प्रेममयी वार्ता करती हुई इंद्रावती जी इतने प्रकार की लीलाएँ करती हैं और ये सब का वर्णन होने के बाद ये सब कर लिया सुंदर साथ जी, खुद पढ़िएगा, कुछ शब्द मैं यहाँ बोल भी नहीं पाऊँगी, खुद श्री रास ग्रंथ का मंथन कीजिएगा, कितना आनंद उनको मंथन करने में है। परंतु याद रखिएगा, प्री रिक्विजिट इज शरीर भाव से नहीं पढ़ना, जीव भाव से ऊपर उठ के पढ़ना है सुंदर साथ जी। ना वहाँ जेंडर्स होते हैं योग माया की धरती पे या परम धाम की धरती पे, वहाँ किसी प्रकार के कोई जेंडर नहीं होते। द फर्स्ट रीजन, रास यहाँ पर नहीं खेली गई काल माया में, योग माया में खेली गई, क्योंकि विकार दृष्टि काल माया की स्पेशलिटी है और योग माया विकारों से रहित होती है। This is the first reason. आपने भी जरूर कुछ और कारण ढूंढे होंगे कि रास काल माया में ना होकर योग माया में क्यों हुई। अगले हफ्ते हम इस विषय पर सहूर करेंगे। आप सभी सुंदर साथ जरूर जो जो कारण आपके हृदय में आता जाए उसको पंक्तिबद्ध, उसको लिपिबद्ध, उसको लिख जरूर लीजिएगा ताकि सभी सुंदर साथ जी को सुख मिले। पहली रामत अब कहती हैं आओ ताली बजाते हुए खेल खेलते हैं। केवल दस मिनट और सुंदर साथ जी, उसके बाद जयकारा लगाएँगे हम। खेल खेलते हुए गीत भी गाएँ और हास परिहास करते हुए आनंद मग्न हो जाएँ। कहते हैं प्राण प्रियतम, ये रामत बड़ी सुंदर है, हमारी मनपसंद है, अति सुहावनी है। हम तालियाँ बजाते हुए राग कालेरों के उच्च स्वर में प्रेम भरे गीत गाएँ, प्रेम भरे गीत तालियाँ बजाते हुए। हम हमें अपनी चाहत को पूर्ण करने का अवसर प्राप्त हुआ है, हमें भी प्राप्त होगा सुंदर साथ जी। Plan for that, start planning. अभी कुछ नहीं आ रही, कोई बात नहीं करनी आ रही पिया जी से, अपने आप ही सुंदर साथ जी बातें कीजिए धनी से, चितवन में बैठ के प्लान कीजिए हम क्या क्या करेंगे पिया जी के पास, पिया जी के साथ मेरे सामने पिया दर्शन देने आ जाएँ, क्या क्या मुझे धनी जी से बातें करनी है, क्या क्या मुझे उनके साथ क्रीड़ाएँ करनी है, क्या क्या लीलाएँ मुझे धनी जी के साथ करनी है। पर इससे पहले हमें रहनी का श्रृंगार उससे सज कर इस जीव को तैयार करना पड़ेगा ताकि इसकी कैपेसिटी बढ़ जाए, ये सहन कर पाए। जिसने आज तक सोचा भी नहीं, देखा भी नहीं, वो सहन कर पाए, क्योंकि अंश तो इसको भी मिलने वाला है। बस सुंदर साथ जी, एक रामत हम अगली ही बार शुरू करें तो अच्छा। वैसे भी सुंदर साथ जी इतनी प्यारी, इतनी प्यारी ये बातें हैं, और हमें पिया के साथ निस्बत की डोर से बंध कर, बस ये, ये बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, निस्बत की डोर का खिंचाव महसूस होना चाहिए, ढीली ना छोड़िए। जैसे ही हम धनी की ओर खींचते चले जाएंगे ना, हर एक बात आनंद देगी। किसी से ना करो, अंदर से करते हैं, दिखते तो नहीं है पर अंदर से उपजाते हैं। हर सुंदर साथ के साथ होता है, तो वो पिया ही बात कर रहे होते हैं सुंदर साथ जी। शुरुआत कम से कम आधी नींद की ओर तो बढ़ रहे होते हैं हम सभी सुंदर साथ, क्योंकि हाई होप्स मत पालिए अभी कि हमें जाना है, लक्ष्य ऊंचा रखिए, पर हम यहाँ पहुंच चुके हैं। नहीं सुंदर साथ जी, चितवन हो जाए तो पूर्ण जागृति कहा जा सकता है, उसके बिना नहीं कहा जा सकता। कऊ निंदत कऊ बंदत वृथा बखत बहु तेरे। कहते कोई मेरी निंदा करता है, कोई मेरी वंदना करता है, कोई प्रशंसा करता है और कोई मेरी बुराइयां करता है। बहुत तेरे वृथा बखत बहु तेरे, बहुत हैं जो मेरे बारे में कुछ कुछ कहते हैं। अपनों मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, अपनों दूल्हो राजी चाहिए, मेरा दूल्हा राजी होना चाहिए, बाकी मुझे किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे कोई मुझे निंदे चाहे कोई मुझे बंदे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अपनो दूल्हो राजी चाहिए, जा संग पारे फेरे। जिसके साथ मैंने फेरे लिए हैं ना, जिसके साथ मेरी निस्बत का संबंध है, जिसको मैंने पहचान लिया है, वो दूल्हा मेरा राजी, मेरे प्रियतम राजी होने चाहिए। मुझे और किसी चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता। सब विधि मैं इनकी और प्रियतम मेरे, हर विधि से मैं उनकी और वो मेरे। बस मुझे एक ही बात पता है, पूरा दिन, पूरा दिन मेरे अंदर एक ही बात चलती, मैं तेरी तू मेरा, बस। तो ही मोही मोही तो ही अंतर कैसा, अंतर कैसा। कनक कटक जल तरंग जैसा, तो ही मोही मोही तो ही अंतर कैसा, अंतर कैसा। गुरबाणी कहती है सुंदर साथ जी, मैं और तू, तू और मैं, कोई अंतर नहीं हम दोनों में। और मेरा दूल्हा राजी है ना, तो ये दुनिया कुछ भी कहती रहे, डजंट मैटर सुंदर साथ जी। इसलिए डूबिए ब्रज में, रास में, और फिर परम धाम की ओर हृदयंगम कीजिए इन लीलाओं को, ताकि मूल मिलावे का राह आसान हो जाए। डायरेक्टली करके देखा है ना, नहीं हो रहा ना, तो स्वामी जी कहते हैं हम कोई भी अंग पिया जी का छोड़ नहीं सकते, रास चरण है सुंदर साथ जी, परंतु अटके नहीं रहना, ये बहुत ध्यान दीजिए। शुरू कीजिए ब्रज से, रास से, पर अटके मत रहिए, आगे बढ़िए परम धाम की ओर। पिया की पहचान पहले और फिर परम धाम स्वयं घुमाएँगे ना प्रियतम, स्वयं उनके साथ मिलके हम सब धनियानियाँ पूरा परम धाम देखेंगे। आप सभी सुंदर साथ जी के चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। कोई भी त्रुटि हुई हो सुंदर साथ जी, कृपया अज्ञानी प्रेम में शून्य, ज्ञान में शून्य सखी समझ के मुझे कृपया माफ कीजिएगा। प्रणाम जी।